असलाम अलेकुम दोस्तों आज हम लोग वाइट चिकन बनाने जा रहे हैं इसके लिए मैंने एक किलो चिकन लिया है असाथ में इतनी पियाज है इसको मैं काड़ ले तुमारी पियाज मेरी देखिए कड़ गई है अब मैं गैस में कड़ाई रखती हूँ मैं वाइट चिकन को सुर्तों के तेल में बनाओंगी तेल मेरे अच्छे से गरम हो गया है अब मैं इसमें प्याज डालती हूँ साथ में मैं हरी मेज भी डाल देती हूँ अब मैं धाल चिनी के लकड़ी जावित्री जैफल तेज पत्ते काली मीज लॉंग छोटी लाइची अब मैं इसको सब डाल दिती हूँ इसी में इस प्याज को जादा लाल नहीं करनी है मत पाई एक मिन टॉट पकाऊंगी मेरी प्याज हो गई है मैं इसे निकाल लेती हूं देखे मैंने प्याज निकाल लिया है अब में तेल में वोस को डाल के से बूनूँगी, यज चामस मैंने 10 चामस, मैंने डाल दिया अब मैं इसे अज्छे से बूनुगी साथ में में इसमें नमक डाल देती हूं मेरा चिकन अभी हो रहा है, देखी घे कितना पानी छोड़ा इसने अब मैं इसको मिक्सिजार में डाले के पीछ लेती हूँ साथ में जई पीछती हूँ और मैं इसमें काजू, बदाम और कुस्ता दाना डालती हूँ ये सब का मैं बारिक पेस्ट बना लेती हूँ ये सब का मैं बारिक पेस्ट बना लेती हूँ इतिक यह देखिए, मेरा बारिक पेस्ट बन गया एए यह घर की मलाई यह में इसमें तीन चमल ड़ा लेते हूं मेरा चिकेन हो गया है, आप मैं इसे निकाल ये यह द हैएएब मैं इसमें ये सब डाल देते हूँ अब मैं इसमें बटर डालूंगी बटर मैंने डाल दिया है बटर डाल के मैं इसको दो से तीन मिट पकाऊंगी साथ में मैं अपने मतन को भी भूनूंगी मैं चिकन को इसी तरह भूनूंगी देखे कितने अच्छे से भून रहा है यह मेरा चिकन देखे भून गया है मैंने इसको ग्रेवी में डाल दिया और अभी भून रहा है मेरा चिकन सारा बुन गया है मैंने इसे अच्छे से मिला दिया है अब मैं इसमें कोईली के धुणा धूंगी कोईलो को मैंने अच्छे से करम कर लिया है मैंने इसमें बटर डाल दिया और इसे डग के रख देते हैं तो से तीन मिला मेरा वाइट चिकन बनके तयार हो गया है यह देखिए अगर आप कोई पसंदा तो आप भी बनाएए और दूओं में याद रखिए अल्ला आफिज